नमस्कार दोस्तों, पीटेक एसोट में फिर से एक बार आपका स्वागत है। और आज की इस वीडियो में जानेंगे सेंट्रीफ्यूगल पंप का जो प्रेशर होता है वो कभी-कभी कम हो जाता है, जितना चाहिए उतना प्रेशर नहीं आता है। तो इसका रीजन क्या-क्या हो सकता है, इस वीडियो में चार से पाँच ऐसे रीजन समझेंगे जिसकी वजह से पानी का फ्लो कम हो जाता है। सबसे पहला रीजन ये होता है कि जब जहाँ पे आपका फुटबॉल है वो फुटबॉल चारों साइड से ब्लॉक हो जाता है। ब्लॉक कैसे होता है, जैसे कि कचरा रहता है और कचरा जाली में आकर फंस जाता है, तो चारों साइड का जो फुटबॉल का जो जाली का जो छेद होता है, सुराग होल होता है, वो ब्लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से मोटर तो चलता है लेकिन उसका प्रेशर कम हो जाता है। इसके बाद जो प्रॉब्लम आता है प्रेशर कम होने का, वो होता है सेक्शन लाइन में कहीं से लीकेज होना। जैसे मान लीजिए कि <clears throat> सेक्शन लाइन में कहीं से भी लीकेज हो जाता है, जिसकी वजह से पानी तो आएगा लेकिन बीच-बीच में पानी छोड़ भी सकता है और फ्लो भी कम आएगा। कभी-कभी किसी किसी के इसमें क्या होता है, सेक्शन लाइन का जो पाइप है वो कहीं से सुराग हो जाता है, ज़्यादा दिन पानी में रहते रहते वो कुछ जंग लग जाता है या किसी भी रीजन से टूट जाता है, थोड़ा बहुत कहीं सुराग हो जाता है जो नज़र नहीं आता है, लेकिन वहाँ से लीकेज होता रहता है। चाहे आप उसके सेक्शन ब्लॉक के पास से लीकेज हो, जैसे टाइट करने में टाइट किए हो पर बराबर टाइट नहीं किए, वहाँ से भी लीकेज हो सकता है, तो फ्लो कम आएगा और पानी बीच बीच में छोड़ देगा। या फिर जहाँ पे सेक्शन लाइन है वो पानी में डूबा है पाइप, उतना तक तो अगर लीकेज है तो कंट्रोल हो जाएगा, लेकिन उसके ऊपर जो पानी से बाहर है उसके बीच में अगर कहीं से लीकेज होता है तो वह पानी छोड़ने का और फ्लो कम होने का रीजन होता है। इसके बाद जो प्रॉब्लम होता है पानी का फ्लो कम आने का, वह होता है Impeller. Impeller में क्या होता है कि सेक्शन लाइन से कोई कचरा, सेक्शन लाइन जहाँ पे फुटबॉल लगा है तो फुटबॉल कभी-कभी क्या होता है कि फुटबॉल का जो ऊपर का जाली होता है वो टूट जाता है और टूटने के बाद हम ध्यान नहीं देते हैं, कुछ दिन तक तो चलता है लेकिन जाली टूटा रहता है और जो टूटा भाग है जहाँ से, वहाँ से कोई कचरा खींचकर Impeller में आकर फंस जाता है। तो मोटर चलता है और फ्लो भी आता है, लेकिन जितना चाहिए उतना फ्लो नहीं मिलेगा, क्योंकि Impeller में जो पानी खींचने का जो कैपेसिटी होता है वो चारों साइड से उसका सुराग ब्लॉक हो जाता है और फिर फ्लो कम हो जाता है।
तो बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नए वीडियो में, जब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।